असलाम अलेकूम असादरा हजरात प्यारे बच्चों और वाले गई पिछले वीडियो में हमने देखा कि पानी के इस्तेमालाद कौन-कौन से है और हमें पानी कहां से मिलता है लेकिन आपको पता है कि अच्छी सेहत को बरकरार रखने के लिए पानी का साफ होना बहुत जरूरी है खालिस पानी का इस्तेमाल करने से हमारी सेहत और तंदृस्ती बरकरार रहती है मुक्तलिक जगे पर हमें पानी साफ नज़र आता है लेकिन क्या वो साफ होता है आपको पता है उसमें छोटे छोटे जरासिम होते है जिसकी वज़े से वो हमारे जिसम पर हमारी सिहत पर बहतर असर नहीं होते जैसे कि हम देखेंगे कि जो गंदा पानी होता है अगर वो हमारे पीने में आ जाए तो उससे हमें मुख्तलिक किस्मी की बिमारिया होती है जैसे सबसे पहले पेट की बिमारी पेट दर्ब होता है और गला खराब हो जाता है उसके अलावा पेटेस की बिमारी है जिससे हमारी पेट के अंदर के आते खराब हो जाती है गैर खालिस पानी जो सिर्थ दिखने में साफ होता है लेकिन वो खालिस नहीं होता उससे हमें मुक्तलिब किस्मी की बेमारिया हो सकती है इसलिए हमें पानी साफ और खालिस इस्तमाल करना चाहिए अब हम पानी को साफ और खालिस कैसे बनाएं? आई हम उसके कुछ तरीके देखते हैं जैसा कि पहली तस्यूर में आपने देखा कि हम हमारे घरेलू तरीकों से इस्तेमाल करके हम पानी को खालिस और साफ बना सकते हैं जैसे हमारे घर में च्छनली तो होती है हम उसके जरीए पानी को च्छान कर साफ कर सकते हैं दूसरा तरीका क्या है हम पानी को अपने घर में गैस पर ये चूले पर उबाल कर उसको साफ कर सकते हैं कैसे हम जो पानी को उबालते हैं तो क्या होता है उसमें के जो जरासी होते हैं जो गंदगी होती है वो पानी के उबलने के बाद या तो वो खत्म हो जाती है या तो भाब बनकर उड़ जाती है जिसकी वज़े से पानी साफ और शफाफ हो जाता है किसरा तरीका फिटकरी आपने देखा होगा फिटकरी फिटकरी क्या होती है फिटकरी एक किसम की ऐसी चीज है जिसको अगर आप गंदे पानी में थोड़ी देर के लिए दो तीन मार घोले तो उससे पानी साफ हो जाता है क्या हो जाता है? साफ हो जाता है जीरे जीरे गंदा पानी नीचे बढ़ जाएगा और अच्छा पानी साफ पानी उपर आ जाएगा जिसकी वज этому है आप से पानी को पीने के लिए इस्तेमाल कर सकते है। किकरी के भी भी बहुत से फाइदे है। आएंदा के फिर कभी इस विडियो में हम देखेंगे। उसके बाद एक और तरीका है जो पानी को साफ कर सकता है। वो कौन सा तरीका है। वो साइंसी तरीका है कि हम मुख्तलिक इसमें के पत्थर ले, थोड़ी मिट्टी ले, कुछ घास पूज और कोईला ले और उसको एक साथ एक बॉटल में रख दे, इस्टेप वाइस याने मरहली के तौर पर और उसमें उपर से घंडा पानी डाले और नीचे से साथ पानी का रात्ता बनाएं तो इस तरीके से जैसा कि तस्वीर में दिख रहा है, इस तजरुबे को करके हम पानी को साथ बना सकते हैं इस तरीके से आज बच्चों हमने देखा कि पानी का खालिस इस्तमाल करना चाहिए और पानी को खालिस और साफ बनाने के कौन कौन से तरीक है